हेलो दोस्तों, नमस्कार। डिस्कस करेंगे ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर का एडिटोरियल। टाइटल है persisting issues. Twenty third of November means कल ये, अ, एडिटोरियल पब्लिश हुआ था Newspaper में परसिस्टिंग इश्यूज के नाम से। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग सकता है जब हम इसको पढ़ेंगे, हालांकि मैं इसको बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके से आपको बताऊंगा तो सब कुछ समझ में आ जाएगा। ज़्यादा वर्ड्स नहीं मिलेंगे, लेकिन जो भी मिलेंगे बहुत इंपॉर्टेंट मिलेंगे, तो वो ज़रूर नोट करेंगे। और टेक्नो-, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में कुछ वर्ड्स जो एक अलग टर्मिनोलॉजी यूज़ की जाती है वो भी आपको यहाँ पे समझने को मिलेगी। तो परसिस्टिंग इश्यूज का मतलब क्या है पहले समझ लीजिए। परसिस्टिंग इश्यूज, परसिस्टिंग का मतलब है कंटिन्यूअस। तो जो चीज़ लगातार चले है ना, उसे बोलते हैं परसिस्टिंग। इश्यूज का मतलब मुद्दे हैं, तो कौन से मुद्दे हैं? ऐसे मुद्दे जो आज भी कायम हैं, ऐसे मुद्दे जो अभी भी कंटिन्यूअस चल रहे हैं, उसे हम क्या नाम देंगे? परसिस्टिंग इश्यूज नाम देंगे। ठीक है, तो ये वो मुद्दे हैं जो कि लगातार चल रहे हैं, इनमें इश्यूज है वो नाउन है और परसिस्टिंग है वो क्या है? एडजेक्टिव है। अच्छा, ये जो एडिटोरियल है, अब कौन सा एडिटोरियल हम डिस्कस करेंगे वो तो सब आप सुबह सुबह ही पता लगा सकते हो। जब मैं टेलीग्राम पे अपलोड करता हूँ पीडीएफ, उससे पता लग सकता है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, आपको Instagram का लिंक भी दे रखा है, वहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं। बहुत जल्द वहाँ पर भी बहुत बेहतर चीज़ें आपको मिलने शुरू हो जाएंगी, तो Instagram पर भी आप जुड़ सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप पूरा सेशन देखा करो, शुरू से लेकर एंड तक देखोगे, पूरे प्रॉपर नोट्स बनाओगे और सब चीज़ें रिवीजन करके अगले सेशन में जाओगे, तभी यकीन मानिए कुछ बेनिफिट होने वाला है। अदरवाइज हवा में तो कुछ सीखने वाले हैं नहीं, अपन कुछ भी नहीं सीख सकते इस तरीके से कि आप दो चार मिनट का देखेंगे और फिर और चीज़ें देखो जब सीखनी होती हैं, जब कुछ चीज़ें नई होती हैं तो हो सकता है कई बार आपको नीरसता लगे, कई बार आपको लगेगा कि ये समझ में नहीं आ रहा है, फिर भी आपको डटे रहना है, बने रहना है, मेहनत करनी है, लगातार प्रयास करने हैं, परसिस्ट रहना है, है ना, आपको लगातार प्रयास करने हैं, कंटिन्यूअस एफर्ट्स डालने हैं। तो देखिए, <clears throat> a new draft of the much awaited data protection bill, एक विधेयक है, एक कानून है, कौन सा? डेटा संरक्षण बिल है, उसका एक नया ड्राफ्ट। ड्राफ्ट जहां बोलते हैं इसका मतलब एक प्रकार से मसौदा बोलते हैं हिंदी में, वैसे ये कच्चा रूप होता है, ठीक है। बिल बनने से पहले या फिर कहें कि कोई एक्ट बनने से पहले कोई चीज़ अगर कच्चे रूप में है, कच्चे फॉर्मेट में है, तो वो ड्राफ्ट कहलाएगा। तो एक नया मसौदा किसका, बहुत दिनों से जिसका इंतजार हो रहा था उस बिल का, बिल का नाम है डेटा प्रोटेक्शन बिल। अब इस बिल का नाम दे दिया इसने क्या, the digital personal data protection bill, ये नाम दे दिया, ठीक है। Is now open for public comments, अब लोगों की टिप्पणी के लिए आमंत्रित है, अब लोग इसके बारे में बता सकते हैं कि ये सही है, गलत है, क्या सब चीज़ें हैं।
क्योंकि अब ये ओपन हो चुका है, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब देखेंगे तो सब्जेक्ट है बिल, वर्ब है इज। आपको लगेगा कि ओपन, ओपनड क्यों नहीं है या ओपनिंग क्यों नहीं है, क्योंकि इज लग रहा है, और इज के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा हो तो या तो ये हेल्पिंग वर्ब है तो फिर तो आईएनजी लगना चाहिए एक्टिव वॉइस में, पैसिव है तो थर्ड फॉर्म लगना चाहिए। लेकिन बता दूं मैं आपकी जानकारी के लिए कि यहाँ पे ओपन है वो एडजेक्टिव है, ओपन एडजेक्टिव भी होता है, इसलिए यहाँ पे थर्ड फॉर्म या आईएनजी लगाने की जरूरत आपको है नहीं, ओपन एडजेक्टिव है, ठीक है। समझिए फिर से, एक नया ड्राफ्ट किसका, काफी समय से जिसका इंतजार हो रहा था, उस डेटा प्रोटेक्शन बिल का नाम है ये वाला बिल। अब ये पब्लिक कमेंट्स के लिए ओपन है, बहुत सीधी सिंपल बात है। एक काम की बात यहाँ पे ये है कि मच अवेटेड दे रखा है, तो मच का प्रयोग जो है ना पास्ट पार्टिसिपल से पहले हम करते हैं। किससे पहले करते हैं? पास्ट पार्टिसिपल से पहले। मच का प्रयोग करेंगे पास्ट पार्टिसिपल से पहले, ठीक है। अच्छा जी, अब जो प्रेजेंट पास्ट पार्टिसिपल होता क्या है, कोई नया बच्चा है तो समझ लें कि थर्ड फॉर्म को पास्ट पार्टिसिपल कहा जाता है, जबकि वेरी का प्रयोग हम करते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल से पहले। वेरी का प्रयोग किसके लिए करते हैं? प्रेजेंट पार्टिसिपल से पहले। प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है? वी जीरो के साथ I N G. तो अगर V zero plus I N G है तब तो लगाना है वेरी, और we three है तब लगाना है क्या? मच। ये थोड़ा सा अंतर ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। आगे देखिए, the government had previously withdrawn. Withdrawn है वो थर्ड फॉर्म है किसकी? विड्रॉ की। विड्रॉ होती है फर्स्ट फॉर्म। ये छोटी-छोटी बातें हैं लेकिन बड़ा असर डालेंगी लंबे समय तक अगर आप इसको कंटिन्यू रखेंगे। विड्रॉ की सेकंड फॉर्म है वो है विड्रू, और विड्रॉ की थर्ड फॉर्म है वो है विड्रॉन, ठीक है। विड्रॉ, विड्रू, विड्रॉन। तो क्या कह रहा है कि कमेंट्स, कमेंट जो है हैड प्रीवियसली विड्रॉन, तो सॉरी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट जो है उसने पहले प्रीवियसली पहले के टाइम पे विड्रॉ किया था, वापस ले लिया था। विड्रॉ मतलब वापस लेना। एन अर्लियर ड्राफ्ट, एक पहले का मसौदा, बाई अवर्टिंग, क्या कहकर लिया था ये, एवर करके, एवरिंग। एवर का मतलब क्या होता है? एवर का मतलब होता है क्लेम करना या असर्ट करना, दावा करना। ये दावा करके क्या कहा था? That it would come up with a comprehensive legal framework. It आ रहा है गवर्नमेंट के लिए। गवर्नमेंट ने कहा था कि हम लेकर आएंगे, कम अप विद मतलब कोई चीज लेकर आना। क्या लेकर आओगे? कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब होता है कंप्लीट, टोटल, लीगल न्यायिक, फ्रेमवर्क संरचना, कि हम पूरा एक ऐसा लीगल स्ट्रक्चर लेकर आएंगे जो कॉम्प्रिहेंसिव, टोटल, अपने आप में संपूर्ण हो। किसको लेकर? डेटा प्रिवेसी को लेकर। डेटा प्रिवेसी का मतलब, अ, डेटा की निजता को लेकर, एंड इंटरनेट रेगुलेशन, इंटरनेट के नियमन को लेकर। एंड दिस ड्राफ्ट सीम्स, और ये जो ड्राफ्ट है, ये मसौदा है, ऐसा लगता है to be a stand alone attempt. Stand alone का मतलब होता है अकेला, सिंगल।
क्या मतलब होता है? सिंगल। अटेम्प्ट का मतलब प्रयास। तो ऐसा लगता है कि ये एक, एक सिंगल प्रयास है किस चीज़ का, बेटर करने को लेकर। बेटरिंग मतलब और अधिक बेहतर करना। इट्स प्रीवियस इटरेशन, जो इसके पिछले इटरेशन थे। इटरेशन क्या होता है? इटरेशन का मतलब होता है आ, कोई भी आप यूँ कह दो कि वो अवतार है, इनकारनेशन कह दो, वर्जन कह दो, इनकारनेशन या फिर कह सकते हैं वर्जन, ठीक है। अब जब हमने जो रेड कलर में वर्ड्स दे रखे हैं उनका मीनिंग सबका जान लिया है, आपने नोट कर ही लिया होगा, और सब्जेक्ट वर्ब दे ही रखा है, गवर्नमेंट की वर्ब है वो हैड विड्रॉन है, ठीक है। ये जो दे रखा है प्रीवियसली, ये यहाँ पे क्या है, एक एडवर्ब है, ठीक है। प्रीवियसली एडवर्ब है, हेड के साथ थर्ड फॉर्म दे रखा है, ये बताइए आपको। इट है, इसकी वर्ब है वुड कम। फिर दिस ड्राफ्ट है, इसकी वर्ब है सीम्स। सब्जेक्ट देख लिए, वर्ब देख लिया, और बाकी एवर का मतलब क्लेम या असर्ट है, स्टैंड अलोन का मतलब सिंगल है, इटरेशन का मतलब वर्जन या इनकारनेशन है। अब समझिए, गवर्नमेंट ने पहले विड्रॉ किया था, वापस लिया था। अर्लियर का मतलब टाइम में पहले के लिए आता है, इसका उल्टा करना हो, ऑपोजिट करना हो तो हम लगाते हैं लेटर। समय में पहले के लिए अर्लियर, समय में बाद के लिए लेटर। तो गवर्नमेंट ने पहले विड्रॉ किया था एक पहले का ड्राफ्ट, क्या कह के, क्या दावा करके, ये दावा करके कि गवर्नमेंट लेकर आएगी एक कॉम्प्रिहेंसिव लीगल फ्रेमवर्क। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब कंप्लीट होता है, किस पर, किस मुद्दे पर, डेटा प्राइवेसी और इंटरनेट रेगुलेशन को लेकर। और ये जो मसौदा, ये कच्चा जो चीज़ तैयार की है, कच्चा बिल बनाया है, ये ऐसा लगता है कि एक एकमात्र प्रयास है और किस चीज़ को लेकर, अपने जो पिछले संस्करण थे, पिछले वर्जन्स थे, उनको सुधार करने को लेकर, उसको और अधिक बेहतर बनाने को लेकर। स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको जो भी नए वर्ड्स या नई चीज़ें बताई हैं वो आप नोट कर सकें उसके सेशन देखने के बाद, ठीक है भाई। आगे देखिए, there are only thirty clauses. Clause का मतलब यहाँ पे अनुच्छेद मान लीजिए, धारा मान लो, तो केवल तीस अनुच्छेद हैं फॉर सिंप्लिसिटी अगर आप सामान्य तौर पर देखें, बट रिजल्टिंग इन, लेकिन रिजल्ट इन का मतलब परिणाम निकलना, एस्पेक्ट्स ऑफ प्रिवेसी प्रोटेक्शंस, लेकिन एस्पेक्ट का मतलब होता है पहलू, और एस्पेक्ट को हम और किस नाम से जान सकते हैं अंग्रेजी में, आप इसे फैसेट कह सकते हैं, पहलू को फैसेट, ठीक है। और कह रहा लेकिन केवल तीस क्लोज तो हैं सिंप्लिसिटी के लिए, मतलब अगर सामान्य तौर पे बात करें तो केवल तीस धाराएँ हैं इस बिल के अंदर अगर बात करें, लेकिन इसका परिणाम क्या निकल रहा है, परिणाम ये निकल रहा है कि प्रिवेसी प्रोटेक्शंस के बहुत सारे यहाँ पे एस्पेक्ट्स देखने को मिलेंगे जो कि अभी तक क्या है, क्लैरिफाइड नहीं है, अंडर क्लैरिफाइड है, मतलब अभी तक स्पष्ट नहीं हुए हैं। फिर समझिए, थर्टी क्लोजेस की वर्ब है वो आर है, ठीक है, रिजल्ट के साथ इन लगाते हैं, ये ध्यान रखना है, और रिजल्ट इन की जगह पे आप लिख सकते हो लीड टू, रिजल्ट इन के बराबर हम लिख सकते हैं लीड टू, ये भी आपको ध्यान रखना है, तो क्या कहना चाह रहा है? तीस क्लॉजेज हैं। देयर से जब स्टार्ट करते हो सेंटेंस को तो इन्वर्जन लगता है। इन्वर्जन का मतलब क्रिया है वो अपने सब्जेक्ट से पहले आती है, तो थर्टी क्लोजेज से पहले आर आ रहा है। तो तीस अनुच्छेद हैं सामान्य तौर पर अगर बात करें, लेकिन यहाँ पे काफ़ी सारे पहलू हैं, काफ़ी सारे एस्पेक्ट्स हैं प्रिवेसी प्रोटेक्शंस के, निजता के संरक्षण के, जो अभी भी क्या है क्लैरिफाई नहीं किए गए हैं। अभी तक भी बहुत सारे इसके पहलू जो हैं वो स्पष्ट रूप से समझाए नहीं गए हैं, क्लैरिफाई नहीं हुए हैं। A case in point, in point का मतलब है एक ऐसा केस, मतलब ये जो ऊपर दिया ना कि है तो सिंपल सी बातें, तीस ही धाराएँ हैं, लेकिन फिर भी इसमें बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जो स्पष्ट नहीं हुए हैं। अब ये समझा रहा ये है कि ये बात क्यों कही, तो in point, a case in point का मतलब होता है कि फिलहाल जो मामला है जिस पर हम बात कर रहे हैं वो मामला क्या है। अभी फिलहाल का मुद्दा ये है कि is how clauses define the need, कि कैसे जो अनुच्छेद हैं वो यहाँ पे डिफाइन करें, परिभाषित करें किसको, आवश्यकता को। आवश्यकता किसकी? Consent from data principals for data fiduciary to process their personal data. समझना, दो तीन नाम आए हैं, मैंने पहले ही कहा था सेशन शुरू होने से पहले कि इसमें कुछ ऐसे टेक्निकल टर्म्स होंगे जो इस प्रकार के आर्टिकल को पढ़ने में आपको मदद करेंगे। एक है डेटा प्रिंसिपल। मैं सीधा अपने बोलचाल देशी भाषा में अगर बात करूं तो डेटा प्रिंसिपल का मतलब जो डेटा का मालिक है, मेरे डेटा, इसका मतलब है डेटा प्रिंसिपल। डेटा फिड्यूशरी क्या होता है? ये वो व्यक्ति या वो संस्था होती है जो मेरे डेटा को यूज करती है, ठीक है, जो मेरी तरफ से मेरे डेटा को यूज करने का जिसको अधिकार है वो डेटा फिड्यूशरी है। और एक शब्द दे रखा है यहाँ पे प्रोसेस। प्रोसेस का मतलब पता ही है आपको, किसी चीज़ को क्रियान्वित करना, किसी चीज़ को आगे डाल देना कह सकते हो, वो प्रोसेस है। पर्सनल डेटा निजी डेटा को बोलते हैं। तो कह रहा है कि फिलहाल का जो एक केस बना हुआ है, तो केस की वर्ब is है, वो ये है कि कैसे ये जो अनुच्छेद है, तीस धाराएं बताई हैं, ये कैसे डिफाइन करें कि आवश्यकता पड़ेगी आपको जो डेटा का मालिक है उससे स्वीकृति लेने की। कंसेंट का मतलब क्या है लिख लीजिएगा, कंसेंट बोलते हैं इसको, इसका प्रोनाउंसिएशन कंसेंट है, इसका मतलब होता है अग्रीमेंट। कि कैसे ये अनुच्छेद यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं उस आवश्यकता को कि जो डेटा प्रिंसिपल को, डेटा प्रिंसिपल से मतलब जिसका डेटा है उससे आपको अनुमति लेनी पड़ेगी। किसके लिए? कि जो आपका डेटा प्रोसेस करने का अधिकार रखता है, पर्सनल डेटा को प्रोसेस करने का अधिकार रखता है, उसके लिए ये अनुमति की जरूरत पड़ेगी। तो ये अनुमति की जरूरत पड़ेगी, इस जरूरत को डिफाइन कैसे करे ये नहीं बता रखा। इसीलिए कहा है कि है तो तीस अनुच्छेद, लेकिन काफी, काफी सारे पहलू इसके ऐसे हैं जो अभी भी स्पष्ट नहीं किए गए हैं कि ज्यादा क्लैरिफाई नहीं है। सब्जेक्ट हो गया अ केस, वर्ब है इज, सब्जेक्ट है क्लोजेज, वर्ब है डिफाइन। फिड्यूशियरी बताया मैं, डेटा फिड्यूशियरी का मतलब होता है ऐसी संस्था या ऐसा व्यक्ति जिसको अधिकार है कि आप, आपके डेटा जो है, जो डेटा का मालिक है उससे अधिकार मिला हुआ होता है कि वो अपने डेटा को प्रोसेस करने का अधिकार रखता है।
आगे है now a notice is to be provided, अब एक अधिसूचना जारी की जानी है, प्रदान की जानी है, किसके लिए? कंसेंट के लिए, स्वीकृति लेने के लिए, किससे? डेटा के मालिक से। And the withdrawal of consent, और मान लो डेटा का मालिक बाद में कहे भविष्य में कि साहब मैं मेरी स्वीकृति वापस लेता हूं, विड्रॉ करता हूं, तो ये जो वापस देना, जो विड्रॉल हुआ है, ये यहाँ पे अनुमति देगा फिड्यूशरी को कि वो किसी भी ऐसे डेटा को रिमूव करे जो डेटा स्टोर किया गया है या फिर शेयर किया जाना है दूसरों के साथ। समझना, सब्जेक्ट है नोटिस, वर्ब है इज, सब्जेक्ट है विड्रॉल, वर्ब है शुड अलाउ। ठीक है, अच्छा यहाँ पे श-, आ, जो शेयर है, शेयर के साथ में लगाते हैं विद, ये ध्यान रखना है। फिर समझ लीजिए, a notice is to be provided, एक अधिसूचना, नोटिस को हिंदी में बोलते हैं अधिसूचना, is to be provided, provide की जानी है, प्रदान की जानी है, पैसिव वॉइस है बी के साथ में थर्ड फॉर्म। मैं इसी की बात कर रहा हूँ, ऊपर वाले से कनेक्ट करते हुए चलो कि यहाँ पे ऐसा कोई एस्पेक्ट बताया नहीं गया है कि ये 30 अनुच्छेद या 30 धाराएं हैं, वो कैसे आपको बताएगी कि भी आवश्यकता है, आप डेटा के मालिक से कम से कम पूछ लो कि उसकी स्वीकृति है क्या, कि उसका डेटा यूज किया जा रहा है। अब यहाँ पे एक अधिसूचना जारी की जा, नोटिस दिया जाना है कि डेटा के मालिक से आपको पूछना पड़ेगा, और अगर मान लो डेटा का मालिक आपकी स्वीकृति जो है विड्रॉ कर लेता है, वापस ले लेता है, तो फिर जो फिड्यूशरी है जिसने आपको डेटा को यूज किया है, प्रोसेस करने के लिए दे दिया है, वो उसको हटाएगा, ऐसे डेटा को जो स्टोर किया गया है या फिर जिसको शेयर किया जाना है दूसरों के साथ, उसको हटा देगा, ऐसा होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद देखिए इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। फिर है द न्यू ड्राफ्ट, जो नया मसौदा है, जो नया ड्राफ्ट आया है, अनलाइक द 2018 वर्जन, ये जो अनलाइक है ये प्रेपोजिशन भी होता है और एडजेक्टिव भी होता है, याद रखेंगे। इसका वर्ड कैटेगरी प्रेपोजिशन भी होता है और एडजेक्टिव भी होता है। अब आप पूछो कि सर पता कैसे लगे कि ये प्रेपोजिशन है कि एडजेक्टिव है, तो बड़ा सिंपल है, प्रेपोजिशन होगा तो उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट लगेगा। जैसे यहाँ पे देख रही है कि अनलाइक के बाद 2018 वर्जन, ये इसका ऑब्जेक्ट है, इसका मतलब यहाँ पे ये किस भूमिका में है, प्रेपोजिशन की भूमिका में है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, अगर ये एडजेक्ट, अ, प्रेपोजिशन हुआ तो उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। अनलाइक का मतलब होता है के विपरीत, क्या मतलब होता है, के विपरीत, के बिल्कुल उलट। ठीक है, तो क्या कह रहा है, जो नया ड्राफ्ट है वो 2018 वाला प्रारूप था ना, उसके बिल्कुल उल्टा, मतलब 18 में वो विशेषताएं थी वो इसमें नहीं है। क्या नहीं है? अब अगर मैं इसको हटा दूं यहां से लेकर यहां तक, तो सीधा जोड़िए the new draft does not refer to. Refer to का मतलब होता है संकेत करना, प्रसंग बताना, ठीक है, रेफर के साथ टू लगेगा। की मतलब इंपॉर्टेंट, डेटा प्रोटेक्शन प्रिंसिपल्स का मतलब है डेटा को संरक्षण के जो सिद्धांत हैं, जैसे कि कलेक्शन लिमिटेशन की कितना डेटा आप इकट्ठा कर सकते हो, क्या लिमिटेशन है। ऑब्लिगेशंस का मतलब होता है बाध्यता, on the data fiduciary to collect, कि डेटा फिड्यूशरी जो है, जो डेटा प्रिंसिपल से अनुमति लेकर उसके डेटा को यूज़ करता है, वो यहाँ पे बाध्य है कि वो कलेक्ट करेगा केवल ऐसे पर्सनल डेटा को, केवल ऐसे निजी डेटा को दैट इज़ रिक्वायर्ड, जिसकी ज़रूरत है for the purpose of processing, process करने के पर्पज़ के लिए, बाकी नहीं करेगा। ठीक है, सब्जेक्ट है न्यू ड्राफ्ट, वर्ब है डज नॉट रेफर, रेफर के साथ टू लगता है। की जब एडजेक्टिव के रूप में होता है तो इसका मतलब होता है मुख्य, महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट। ऑब्लिगेशन का मतलब अनिवार्यता या बाध्यता होती है। ठीक है, तो नया ड्राफ्ट जो है 2018 का जो प्रारूप था या इनकारनेशन था या एक वर्ड हमने देखा था आज, उसके अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पे हमने एक शब्द देखा था शुरू शुरू में, इटिरेशन। वैसे इटिरेशन का मतलब दोहराना होता है, रिपीटेशन होता है, लेकिन यहाँ पे इसका मतलब वर्जन था, इनकारनेशन था। तो 2018 के वर्जन के बिल्कुल विपरीत ये जो नया मसौदा है वो यहाँ पे रेफर नहीं करता है किस महत्वपूर्ण डेटा प्रोटेक्शन प्रिंसिपल्स को, जैसे कि लिमिटेशन कलेक्शन की। मतलब 2018 वाला में था कि कलेक्शन की लिमिटेशन थी, आप डेटा कौन-कौन से कलेक्ट करोगे उस पर कुछ बाध्यताएँ थी, उस पर कुछ बाउंड्रीज थी, और वहाँ पे अनिवार्यता थी या बाध्यता थी डेटा फिड्यूशरी के लिए कि वो केवल ऐसे पर्सनल डेटा को इकट्ठा कर सकता है जिसकी ज़रूरत है प्रोसेसिंग के पर्पज़ के लिए, लेकिन इस वाले ड्राफ्ट में ये विशेषता नहीं है। ठीक है, इट ऑल्सो डज, इट की वर्ब डज है, याद रखें ऑल्सो का प्रयोग है वो मैन वर्ब से पहले होता है। ऑल्सो कहाँ आता है? मैन वर्ब से पहले, ये आपको ध्यान रखना है। तो क्या कह रहा है? It also does not include obligations, मतलब इट इस नए ड्राफ्ट के लिए आ रहा है, ये यहाँ पे ये भी इंक्लूड नहीं करता ऑब्लिगेशंस, मतलब जो बाध्यताएँ थी 18 वाले में वो बाध्यताएँ इसमें नहीं है। किसकी बाध्यता, किस पर थी बाध्यता? डेटा फिड्यूशरी के लिए। अब फिड्यूशरी क्या है मैं रिपीट कर चुका हूँ काफ़ी बार, तो रिपीट करने की यहाँ पे आवश्यकता नहीं है। टू इन्फॉर्म प्रिंसिपल्स, कि वो डेटा के मालिक को इन्फॉर्म करे किस बारे में, कि डेटा शेयर की रिसिपिएंट्स कौन-कौन है, किस किस को डेटा तुमने भेजा है, किससे डेटा आपने शेयर किया है, ड्यूरेशन ऑफ स्टोरेज, कितने समय तक डेटा को स्टोर रखोगे, एटसेट्रा इत्यादि। ठीक है, इट की वर्ब डज है, ऑल्सो का प्रयोग मैन वर्ब से पहले होता है, बाकी बहुत सिंपल सी बातें इसमें थी, स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं। फिर देखिए दस, दस का मतलब होता है इस प्रकार से, आप जब कोई कंक्लूजन निकालते हो तब दस का प्रयोग करते हो। इस प्रकार से जो कॉम्प्रिहेंसिव प्रोटेक्शन है, जो समग्र, कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब क्या होता है लिख लीजिए, कॉम्प्रिहेंसिव जो शब्द है ये एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है समग्र, टोटल। क्या मतलब होगा? टोटल। तो कह रहा है कि इस प्रकार से जो कॉम्प्रिहेंसिव प्रोटेक्शन है, जो समग्र या पूरा का पूरा प्रोटेक्शन है, किसका प्रोटेक्शन? डेटा प्रिंसिपल्स को, मतलब ये प्रोटेक्शन किसको प्रोवाइड किया गया? डेटा के मालिक को।
इन द फॉर्म ऑफ, किस रूप में? ऑफ द इंफॉर्मेशन, एक सूचना के रूप में। सूचना कौन सी? जो provided on their personal data, वो सूचना जो कि प्रोवाइड की गई है उनके व्यक्तिगत जो डेटा है उसके आधार पर, एंड प्रोसेसिंग, और प्रोसेसिंग के आधार पर बाय डेटा फिड्यूशरी, किसके द्वारा? डेटा फिड्यूशरी के द्वारा, इज नाउ मिसिंग, अब वो गायब है। फिर समझिए, इस प्रकार से जो कॉम्प्रिहेंसिव प्रोटेक्शन है, पहले डेटा प्रिंसिपल को पूरी सुरक्षा थी, ठीक है, अब वो सुरक्षा गायब है। सीधा जोड़ दो प्रोटेक्शन को इज से, नाउ है एडवर्ब, मिसिंग है एडजेक्टिव। अब जो कॉम्प्रिहेंसिव प्रोटेक्शन है वो गायब है। प्रोटेक्शन थी किसको? डेटा प्रिंसिपल को। किस रूप में थी? इंफॉर्मेशन के रूप में। इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती थी उसको कि तुम्हारे पर्सनल डेटा को हम प्रोसेस कर रहे हैं, कैसे किसको शेयर कर रहे हैं। आज इस मसौदे में, इस ड्राफ्ट में ये सारी सुविधाएं गायब कर दी गई है। It does however include, देखो याद रखो, डू, डज और डिड अगर आप ये मैन वर्ब से पहले लगाते हैं, ध्यान से सुनना बात को, वैसे डू डज डिड जब लगाते हो तो फिर आप नेगेटिव सेंटेंस में या इंटेरोगेटिव सेंटेंस में लगाते हो। आपने पढ़ा होगा present simple tense, past simple tense, इनमें डू डज और डिड का प्रयोग या तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस में होता है या नेगेटिव में होता है। लेकिन जब आप इसका प्रयोग मैन वर्ब से पहले करते हो और सेंटेंस अफर्मेटिव है, सकारात्मक है, तो फिर ये इम्फेटिक हो जाता है। क्या हो जाता है? इम्फेटिक हो जाएगा। इम्फेटिक का मतलब है ये जोर देगा, किस पर जोर देगा? उस मैन वर्ब पर। तो मैन वर्ब पर जोर देने के लिए इसका यूज किया जाता है, ये ध्यान रखना है। तो इसका मतलब ऐसा करता तो है, ऐसा मीनिंग निकालेंगे। तो it does however, however मतलब हालांकि, इंक्लूड तो मतलब इसमें शामिल तो है क्या? क्रूशियल क्लोज, एक महत्वपूर्ण अनुच्छेद, किसको लेकर? फिड्यूशरीज को लेकर। नोटिफाइंग प्रिंसिपल्स, कि जो फिड्यूशरी है वो अधिसूचित करेगा, सूचना देगा डेटा के मालिक को और डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी को, किस बारे में? ब्रीचेज इन स्टोर्ड डेटा, जो डेटा आपने स्टोर किए हैं उसमें उल्लंघन हुआ है, उसमें नियमों का उल्लंघन हुआ है, रूल्स टूटे हैं, उस बारे में। ब्रीच क्या है? ब्रीच का मतलब होता है वायलेशन, ठीक है। ब्रीच का मतलब होता है इन्फ्रिंजमेंट, इन्फ्रिंजमेंट ये होता है उल्लंघन, मतलब रूल्स को ब्रेक करने की प्रोसेस, ठीक है। सब्जेक्ट है इट, वर्ब है डज। तो हालांकि इसके अंदर इंक्लूड तो है, क्रूशियल का मतलब इंपॉर्टेंट, एडजेक्टिव है, क्लोज नाउन है, धारा, अनुच्छेद, इसमें एक अनुच्छेद तो दे रखा है, किसको लेकर? फिड्यूशरी को लेकर। करना क्या है? फिड्यूशरी को नोटिफाई करना है, सूचना देनी है, किसको? प्रिंसिपल्स को, मतलब डेटा के मालिक को, और किसको? डेटा प्रोटेक्शन वाले अधिकारी को। किस बारे में? कि कोई भी अगर स्टोर्ड डेटा है उसमें कोई भी उल्लंघन हुआ है उस बारे में। डेटा नाउन है, स्टोर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव है। और याद रखें कि जब एडजेक्टिव थर्ड फॉर्म के रूप में आता है, ईडी लेकर आता है, तो वो पास्ट पार्टिसिपल कहलाता है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
आगे देखिए, the new draft proposes, new draft मतलब जो नया मसौदा है, जो नया कच्चा एक बिल बनाया है, ये यहाँ प्रस्ताव रखता है, ये इसकी verb, the establishment of a data protection board of India. तो ये कहता है कि भाई आप एक डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड जो है भारत का वो बनाओ, उसको स्थापित करो, उसको स्टैब्लिश करो। Whose strength and composition, whose आ रहा है किसके लिए, इस बोर्ड के लिए, ठीक है। ये बोर्ड की जो स्ट्रेंथ है, मतलब क्या इसकी पावर होंगे, क्या इसका कंपोजिशन, कंपोजिशन मतलब ये बनेगा कैसे, कंपोज कैसे होगा, द प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन, और उसको बनाने के लिए जो व्यक्ति आप शामिल करोगे उसका सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा, etcetera will be prescribed by the union government. इसका निर्धारण कौन करेगा, केंद्र सरकार करेगी। प्रेस्क्राइब का मतलब होता है डिटरमिन करना, निर्धारित करना, लिख लीजिएगा। सब्जेक्ट है न्यू ड्राफ्ट, वर्ब है proposes. Whose strength and composition the process, ये वाले सब्जेक्ट हैं, इसकी वर्ब है will be prescribed. और देखिए बी के साथ थर्ड फॉर्म है, इसका मतलब ये पैसिव है, ठीक है। तो यहाँ पे जो नया ड्राफ्ट है उस पर प्रस्ताव रखा गया है कि इस बोर्ड का गठन किया जाए, इस बोर्ड की ताकत क्या होगी, इस बोर्ड का कंपोजिशन क्या होगा, ये कैसे बनेगा और किस किस सदस्य को शामिल करोगे, इन सब का निर्धारण कौन करेगा, यूनियन गवर्नमेंट करेगी। As with the earlier versions, अब कह रहा है जैसा कि पहले वाले प्रारूप थे, पहले वाले अवतार थे इसके, पहले वाले जो इटरेशन थे या इनकारनेशन थे, उसके साथ देखें तो दिस डाइवर्जेस फ्रॉम, अगर पहले वाले से कंपेयर करोगे ये थोड़ा सा अलग है। डाइवर्ज का मतलब होता है अलग दिशा में जाना। आप कई बार देखते हैं कि रूट को डाइवर्ट किया गया है तो मतलब उसको अलग अलग मार्ग पे लेके जाएगा, तो ये अलग है किससे, श्री कृष्णा कमेटी ड्राफ्ट से। एक ड्राफ्ट था जो इस समिति ने बनाया था, उससे अलग है। इस ड्राफ्ट ने क्या किया था, ये विच लगा के बताएगा। Allowed for judicial oversight, oversight क्या होता है लिख लो। ओवरसाइट का मतलब होता है सुपरविजन, सुपरविजन अवलोकन कह सकते हो। इसमें क्या किया गया था, इसमें न्यायिक सुपरविजन की व्यवस्था थी। किसमें, सिलेक्शन प्रोसेस में। और सिलेक्शन प्रोसेस किसका, डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी का। डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी का सिलेक्शन कैसे हो, उसमें न्यायिक एक प्रकार से सुपरविजन था, मतलब कानून के जो लोग थे वो अपनी पैनी निगाह बना के रख सकते थे, ऐसा था इस कमेटी के अंदर। तो जैसा कि पहले वाले वर्जन्स थे, ये वाला जो वर्जन है वो अलग है श्री कृष्णा कमेटी ड्राफ्ट से। इस ड्राफ्ट ने क्या किया, इस ड्राफ्ट ने अलाउ किया था जुडिशियल ओवरसाइट को, किस में, इस प्रोसेस में सिलेक्शन किसका, इस अथॉरिटी का, ठीक है, विच यहाँ रिलेटिव प्रोनाउन है। इसके बाद देखिए, it is a concern, concern का मतलब होता है चिंता, वरी, ये एक चिंता का विषय है। क्या, द प्रपोज्ड बोर्ड, जो प्रस्तावित बोर्ड है, अभी कहा था ना कि इसका एस्टेब्लिशमेंट किया जाए, वो बोर्ड जो है will not have sufficient independence, उसको पर्याप्त आज़ादी नहीं होगी, किससे, यूनियन गवर्नमेंट से। The state is also data fiduciary, राज्य जो होता है वो भी डेटा फिड्यूशरी है, मतलब राज्य भी डेटा को यूज करता है। विच कलेक्ट्स, विच आ रहा राज्य के लिए, डेटा फिड्यूशरी के लिए, ये इकट्ठा करता है vast amounts of individual data, बहुत बड़ी मात्रा में व्यक्तिगत डेटा इकट्ठा करता है। सब्जेक्ट है इट, वर्ब है इज, सब्जेक्ट है प्रपोज्ड बोर्ड, वर्ब है विल नॉट हैव, ठीक है, स्टेट वर्ब है इज। और इसमें देखिए बाकी कुछ देखिए, अगर कंसर्न है इसका मतलब वरी है, चिंता है, सफिशिएंट एडजेक्टिव है, है ना, इंडिपेंडेंस नाउन है। तो प्रपोज्ड बोर्ड में बोर्ड है, नाउन है, अभी बताया था कि नाउन से पहले अगर थर्ड फॉर्म में कोई क्रिया हो तो वो पास्ट पार्टिसिपल है, वर्बल एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव ही होगा मतलब। तो ये चिंता का विषय है कि जो प्रस्तावित बोर्ड है उसको पर्याप्त आज़ादी नहीं होगी, किससे, यूनियन गवर्नमेंट से। और राज्य जो है वो एक डेटा फिड्यूशरी है जो कि बहुत बड़ी मात्रा में इंडिविजुअल डेटा को इकट्ठा करता है, ठीक है। ऑल्सो का प्रयोग मैन वर्ब से पहले करते हैं, लेकिन साहब यहाँ तो मैन वर्ब है नहीं, इसलिए लिंकिंग वर्ब के बाद में है। तो यहाँ एक कंक्लूजन और क्या निकलता है कि ऑल्सो का प्रयोग या तो करते हैं मैन वर्ब से पहले, और अगर लिंकिंग वर्ब आ जाती है, लिंकिंग वर्ब मतलब is M R was were ये सब, तो उसके बाद में करते हैं, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ऑल्सो एडवर्ब होता है। द 2018 bill allowed for exemptions, exemption का मतलब होता है छूट। तो 18 वाला जो बिल था ना, उसमें छूट दी गई थी टू बी ग्रांटेड, जिसको स्वीकार किया जाना था, टू स्टेट इंस्टीट्यूशंस, ठीक है, किसके लिए, जो राज्य के संस्थान थे उनके लिए। और छूट किस बात से थी, छूट इस बात से थी कि फ्रॉम एक्वायरिंग इन्फॉर्म्ड कंसेंट, कि वो प्राप्त कर सकते थे। इन्फॉर्म्ड मतलब अधिसूचित, जिसको जानकारी दी गई हो, कंसेंट मतलब अग्रीमेंट, सहमति, किससे, डेटा के मालिक से, या फिर टू प्रोसेस देयर डेटा, या फिर उनका डेटा जो प्रोसेस करना होता था, in the case of matters related only to the security of the state, उन मुद्दों में, उन मैटर्स में जो संबंधित थे केवल किससे, राज्य की सुरक्षा से। एंड ऑल्सो कॉल्ड फॉर, और उसमें यह भी डिमांड थी, कॉल फॉर का मतलब होता है डिमांड करना, ये बात लिखेंगे आप, कॉल फॉर बराबर आस्क फॉर बराबर आप लिखेंगे demand, call for equals to ask for equals to demand, ठीक है। इसमें यह भी डिमांड थी अ लॉ, एक कानून की डिमांड थी, to provide for parliamentary oversight. क्या डिमांड थी कि एक संसदीय जांच हो, संसदीय मतलब सुपरविजन हो, ठीक है, एंड जुडिशियल अप्रूवल, और एक न्यायिक अप्रूवल हो, सहमति हो, of non consensual access to personal data. किसका, वो उस डेटा के, उस पर्सनल डेटा का जो नॉन कंसेंसुअल एक्सेस दे रहा है, मतलब डेटा को आप एक्सेस कर रहे हो बिना किसी की सहमति से। कंसेंसुअल जो है वो कंसेंट से संबंधित है, नॉन लगा दिया मतलब उसमें आपने कंसेंट ली ही नहीं, स्वीकृति ली ही नहीं। फिर समझिए 2018 का बिल, इसकी वर्ब अलाउड है। 2018 के बिल में कहा गया था कि एग्जेम्पशंस को ग्रांट किया जाना है, किसके लिए, स्टेट इंस्टीट्यूशन के लिए। छूट किस चीज़ की देनी है, छूट इस बात की कि वो एक्वायर कर सकते हैं इन्फॉर्म्ड कंसेंट मतलब स्वीकृति ले सकते हैं किससे, डेटा के मालिक से, या फिर और टू प्रोसेस, या फिर छूट किससे, प्रोसेस करने से उनके डेटा को किस मुद्दे में, उन मुद्दों में जो केवल और केवल राज्य की सिक्योरिटी से संबंधित हो, ठीक है। और इसमें यह भी डिमांड की गई कि कैसा कानून बनाया जाए जो कानून संसदीय ओवरसाइट मतलब संसद का सुपरविजन हो और जुडिशियल अप्रूवल हो, ऐसा कुछ प्रदान करे वो कानून किसके लिए, उस पर्सनल डेटा के एक्सेस के लिए जो एक्सेस नॉन कंसेंसुअल हो, जिसमें सहमति नहीं ली गई हो, ठीक है। But the new draft bill continues, लेकिन जो नया मसौदा बना है, नया बिल बना है, वो लगातार क्या कर रहा है, the wide ranging and vaguely worded exemptions. इसमें छूट तो दे रखी है, बहुत बड़ी बड़ी छूट है, वाइड रेंजिंग है मतलब व्यापक है, एक्सटेंसिव है, लिख लीजिएगा। वाइड रेंजिंग को आप क्या कहोगे, वाइड रेंजिंग को कहोगे एक्सटेंसिव, या फिर आप इसे कहेंगे एक्सपेंसिव। और एक्सपेंसिव की स्पेलिंग मैं क्या लिख रहा हूं वो ध्यान रखें आप, ई नहीं लिया मैंने, अगर ई लगा दोगे तो महंगा हो जाएगा और ये विस्तृत है। वेगली का क्या होता है, वेग का मतलब होता है अनक्लियर, जो स्पष्ट नहीं है, ठीक है। तो कह रहा है कि लेकिन जो नया ड्राफ्ट बिल है वो लगातार बहुत बड़े-बड़े, व्यापक और इस अस्पष्ट शब्दों वाला छूट दे रहा है, इंस्ट्रूमेंट्स कुछ आपको, अ, तरीके दे रहा है, हथियार दे रहा है। अलाउइंग फॉर, जिसमें अलाउ किया गया है एग्जीक्यूटिव को, मतलब कार्यपालिका को, कि वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकती है, विच कुड अमाउंट टू, और वो इंफॉर्मेशन बराबर हो सकती है किसके, मास सर्विलांस। मास का मतलब जन समूह, ठीक है, सर्विलांस का निगरानी, तो उस इंफॉर्मेशन में आप बहुत बड़े स्तर पे लोगों की निगरानी रख सकते हो। अमाउंट टू क्या होता है, अमाउंट टू का मतलब है इक्वल टू, ये एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है बी द सेम, या तो कहोगे इक्वल टू या कहोगे बी द सेम, एक जैसा होना, बी द सेम, एक जैसा होना। फिर समझिए, जो नया ड्राफ्ट बिल है उसकी वर्ब कंटिन्यूज है, बिल सिंगुलर है इसलिए कंटिन्यूज में एस जोड़ रखा है। जो नया ड्राफ्ट बिल है वो लगातार यहाँ पे बड़े-बड़े और अस्पष्ट शब्दों के एग्जेम्पशंस और इंस्ट्रूमेंट को कंटिन्यू कर रहा है, जिसमें कार्यपालिका को अलाउ किया गया है कि वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकती है, और कौन सी इंफॉर्मेशन जो कि मास सर्विलांस के बराबर हो। पब्लिक स्क्रूटिनी, पब्लिक स्क्रूटिनी का मतलब लोग और लोग जांचें, स्क्रूटिनी का मतलब क्लोज ऑब्जर्वेशन होता है, नजदीकी जांच होती है। नॉट विद स्टैंडिंग एक तो, अ, एडवर्ब होता है ये, ठीक है, एक प्रेपोजिशन होता है, याद रखेंगे। फिलहाल एडवर्ब है क्योंकि आगे, अ, आपको नाउन तो दे नहीं रखा, तो यहाँ पे इसे एडवर्ब कहिए। और नॉट विद स्टैंडिंग का मतलब है despite, D E S P I T E, के बावजूद। तो पब्लिक स्क्रूटिनी के बावजूद लोगों ने काफ़ी जांच पड़ताल की, लोगों ने काफ़ी मतलब इसका जाना, क्लोज ऑब्जर्वेशन किया, इसके बावजूद parliament should work towards tightening the provisions. Parliament को, संसद को, याद रखिएगा पार्लियामेंट से पहले हम आर्टिकल लगाते नहीं हैं, अगर इसको विशेष बना दोगे, the parliament of India, the parliament of America, ऐसा बनाओगे तो द लग जाएगा, वरना सामान्य केस में पार्लियामेंट से पहले कोई भी आर्टिकल नहीं आता है, ठीक है। तो कह रहा है कि पब्लिक स्क्रूटिनी के बावजूद पार्लियामेंट जो है उसको काम करना चाहिए, किसको लेकर, टुवर्ड्स प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद में सीधा आईएनजी लगता है। क्या काम करना चाहिए कि जो प्रोविजंस हैं, जो प्रावधान हैं डेटा प्रोटेक्शन बिल में, उन प्रावधानों को सख्त करें, टाइट करें, और क्या करें, प्रोवाइड करें robust data protection law. Robust का मतलब स्ट्रॉन्ग, काफ़ी मजबूत बिल यहाँ प्रस्तुत करे, प्रदान करे, ठीक है। तो ये था आज के इस सेशन में। आज क्वेश्चंस मैंने नहीं लिए हैं, क्वेश्चंस कल देखेंगे। तो कल ठीक शाम पाँच बजे मिलेंगे यूट्यूब पर और सुबह मिलेंगे एप्लीकेशन के थ्रू। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।